मदवनी जिला के सीमा बढ़ती इलाके में मवेसी की तसकरी बेलगाम है जहां इस्थान ये प्रशाशन के मिली भगत से खुले आम तसकरी होने का मामला सामने आया है इतना ही नहीं तसकरों का होसला तो देखिए साब तोर पर कह रहा है कि तसकरी के लिए हर लाकी थाना में मवेसी पर 50 उर्पया बांधा हुआ है फिर महिने में टोटल जोड़ कर हिसाब होता है यह हम नहीं बलकी तसकर का कहना है आपको बता दे कि हर लाकी थाना चेत्र में मवेसीों का तसकरी कोई नई बात नहीं है दरसल थाना छेत्रिम के उमगाउं में मुख्य मार्ग किनारे बैल बजार लगती है जहां बैल वे मवेश्यों की तसकरी खुले आम होती है कई वार विश्व हिंदू परिशत के सदश्यों ने दर्भंगा की ओर ले जाते हुए तसकरी के मवेश्यों को पीक अप समेत पकरड़ कर पुलीस के हवाले कर दिया बाजू तसकरी पर लगाम नहीं लग रही है दुख की बात यह है कि सुत्रों की माने तो बौडरों पर तेनाद एसबी से नजरे बचा कर खुले बौडरों का फाइदा उठाते हुए तसकरी की मवेश्यों को नेपाली तसकरों के हातों ओने पोने भाव में बेस दी जाती है और फिर नेपाली तसकर पहारी इलाके में बेचते हैं जहां तसकरी के मवेश्यों को काट कर उसका कच्चा मास को आसपास के बजारों में बेचा जाता है आईए खुद सुनिए क्या कहना है तसकर राम किशुन का पारा होता है कि या मेश्यों होता है यह यह जो खर्द के लिख जाएंगे जो खर्द के लिख जाएंगे नेपाल के होंगे यहां पर जो है जो परशासन आप लोग नहीं रुखती है कि महना देता है अब हरलागी छत्में तो हरला की थाना को आप महना देता है तो 50 देता है किन को देता है थाना में एक मवेशी पी कितना देते हैं कि पैसा देते हैं परीस को पचास पर माल देता है तो कैसे पता चलेगा पुलिस को कि अच इतना मवेशी गया पुलिस को कैसे पता चलेगा तो प्रीस को पता होगा जा रहा है आपका नाम क्या हुआ हमा नाम नाम किसुम एसे ही सभी परकार की खबरों के लिए आप देखते रहें पिहार 24 सच से सामना क्या है